दोस्तों, आज हम बनाएंगे chilli paneer kolidhek jheel में। ये देख सकते हो पूरा आनंद लिया जाएगा झील का और आप भी आ सकते हो घूमने। देख सकते हो lohaghat शहर से दो किलोमीटर दूर जो हमारी kolidhek jheel है दोस्तों, आप पर्यटकों का तीर्थ जो स्थल है देख सकते हो, जो बहुत ही शानदार लुक के साथ raj bora आज यहाँ बनाएंगे chilli paneer. दोस्तों देख सकते हो कैंपिंग कर रहे हैं, तो आप भी आ सकते हो और छुट्टियों में आप यहाँ लुत्फ ले सकते हो और साथ में नाव में भी घूम सकते हो दोस्तों, बोटिंग कर सकते हो। देख सकते हो बहुत ही शानदार नज़ारे के साथ आज आपको हम kolidhek jheel की सैर कराएंगे। सबसे पहले तो हम रुकते हैं अक्कल धारा में, पानी भरा जाएगा। देख सकते हो जो बाघ के मुंह से पानी निकलता है, देख सकते हो इसका नाम है अक्कल धारा। तो इस पानी को पीने से अक्कल बहुत आती है, देख सकते हो। ये देखिए हमने पानी का स्वाद चख लिया और बहुत ही ठंडा पानी है, देख सकते हो। अब हम निकलते हैं सीधे, पूरा आपको व्यू दिखाएंगे यहाँ से। देख सकते हो आप यहाँ से lohaghat से दो किलोमीटर की दूरी पर जो झील बनी है, आपको नज़ारा दिखाएंगे और अपनी रेसिपी चालू करेंगे। दोस्तों आज बनाएंगे chilli paneer, देख सकते हो निकल चुके हैं हम, अब पहुंचने वाले हैं lohaghat के पंप में। दोस्तों ये देख सकते हो सबसे पहले तो स्कूटी में तेल भराएंगे हम, देख सकते हो ये पुनेठा पेट्रोल पंप है और यहाँ से हमने तेल भर लिया। अब निकलते हैं हम सीधे मार्केट की तरफ, मार्केट से हम पनीर लेंगे और अपने वेजिटेबल लेंगे। दोस्तों ये देख सकते हो lohaghat शहर की ओर हम बढ़ते हुए, देखिए ये बंदर देखिए सीधे रोड से निकल चुके हैं और देखिए हम पहुंचने वाले गैस गोडाउन। ये देख सकते हो यहाँ से आप गैस उचित रेट में ले सकते हो। और ये आ गया अपना दोस्तों हरियाली में बसा हुआ नगर lohaghat, ये बस अड्डा है दोस्तों। यहाँ पे आपको दिल्ली, हल्द्वानी, देहरादून, टनकपुर, पिथौरागढ़ के लिए बसें मिलेंगी। और ये आप मेन चौराहा है, देख सकते हो चौराहे से लेफ्ट जाते ही दो किलोमीटर दूर में हमारी kolidhek jheel है दोस्तों। ये देख सकते हो ये चौराहा है, यहाँ से अब सीधे निकलेंगे हम पनीर लेने के लिए। देख सकते हो ये आ चुके हैं दुकान में, रेस्टोरेंट में, तो यहाँ से पनीर लेंगे और फिर उसके बाद हम निकलेंगे kolidhek jheel की ओर। ये देख सकते हो यहाँ से लेफ्ट की तरफ आपको निकलना है, आपको पूरा व्यू और पूरा वो दिखाएंगे दोस्तों। ये देख सकते हो अब हम निकल चुके हैं सीधे झील की तरफ। आप भी रुख मोड़ सकते हो और कभी भी सर्च कर सकते हो और ट्राई कर सकते हो। बहुत ही हिल स्टेशन में जो झील है दोस्तों देख सकते हो, पूरी देवदार के जंगलों के बीच में जो झील है kolidhek की, तो वहाँ आप बोटिंग का भी लुत्फ उठा सकते हो और शानदार वहाँ का नज़ारा है, वादियाँ है और जो वहाँ की खूबसूरती है दोस्तों देखने लायक है। और आप भी देखोगे तो मनमोहित हो जाओगे। देख सकते हो बहुत ही सुंदर वहाँ का नज़ारा है। आज आपको सीधे ले चलते ये देखिए kolidhek jheel देख सकते हो, बहुत ही शानदार और वहाँ का नज़ारा दोस्तों देख सकते हो। देवदार के क्या हरियाली है पेड़ में। तो ये देख लो, अब निकल चुके हैं हम और अब पहुँचने वाले हैं दोस्तों। देख सकते हो lohaghat से दो किलोमीटर है मात्र दूरी, आप भी आ सकते हो। lohaghat से आप टैक्सी भी ले सकते हो दोस्तों और पैदल भी आ सकते हो, ज़्यादा दूर नहीं है, दो किलोमीटर की दूरी में है। और ये देख सकते हो हम पहुँचने वाले हैं kolidhek. और यहाँ के नज़दीक जो है वाड़ासुल का किला भी है, आप वहाँ भी घूम सकते हो। देखिए हम झील की तरफ हमने स्कूटी मोड़ दी है, ये देखिए अब पहुँच चुके हैं और अपना सामान ले जाएंगे और कैंपिंग करेंगे यहाँ। और ज़्यादा से ज़्यादा टूरिस्ट लोग ज़रूर आए यहाँ पर, देख सकते हो। ये देखिए हमने स्कूटी पार्क कर दी, उचित पार्किंग भी और बोटिंग की सुविधा है दोस्तों। ये देख सकते हो हम जो पानी और अपना सामान लाए थे और चिल्ली पनीर का, तो पूरा रेसिपी पूरा ब्लॉग बनाएंगे और आपको वीडियो के माध्यम से शेयर करेंगे। और आप देखोगे तो आप भी खुश हो जाओगे, डांस करने लगोगे। बहुत ही शानदार यहाँ की हरियाली है, देख सकते हो। पानी पूरा, पानी का बहुत बहाव है, देख सकते हो। और पानी भी बहुत भरा हुआ है इस बार, देख सकते हो कितनी हरियाली हुई है यहाँ पे। और पूरा आनंद लीजिएगा, देख सकते हो। आज चिल्ली पनीर की जो रेसिपी हम ट्राई करेंगे, उस पार जाएंगे और किनारे से पूरी झील की सैर कराएंगे और आपको चिल्ली पनीर का शानदार लुत्फ़ उठाया जाएगा। ये देख सकते हो यहाँ पे बोटिंग लगी हुई है, आप भी बोटिंग कर सकते हो, नाव लगी पड़ी है दोस्तों, देख सकते हो। और पूरा जो पानी भरा हुआ देख सकते हो, ये हरियाली है और देवदार के पेड़ देख सकते हो, बहुत ही सुंदर है। यहाँ की हसीन वादियाँ हैं, तो आप भी इंजॉय कर सकते हो। एक बार ज़रूर kolidhek आना ना हो। ये देख सकते हो हम निकल चुके हैं पैदल यहाँ से और अपनी कैंपिंग की तरफ हम निकल चुके हैं दोस्तों, जहाँ हम कैंपिंग करेंगे। और यहाँ से पूरा झील का सुंदर नज़ारा दिखाएंगे आपको और आप भी देख सकते हो। ये देखिए यहाँ पे बोटें खड़ी हैं, पानी जब फुल होता है तो बरसात में पूरा ऊपर तक आ जाता है। ये देख सकते हो पेड़ आधे डूब जाते हैं। तो आपको दिखाया जाएगा किस तरह हमने आज कैंपिंग की, दिन भर का जो आज ब्लॉग था हमारा kolidhek का, और वहाँ कैंपिंग की हमने और चिल्ली पनीर बनाया। देख सकते हो ये नज़ारा है राजबोरा, आपको दिखाएंगे।
पहुंच चुके हैं kolidhek jheel, तो अपना ब्लॉग आज तैयार करते हैं। देख सकते हो आज हम बनाएंगे चिल्ली पनीर। देख सकते हो ये हमारा अब सामान निकल चुका है, देख लीजिए। सबसे पहले तो हम गैस निकालेंगे, ये देख सकते हो ये हमारा, और बाकी जो हमारा सामान है ये देख सकते हो दोस्तों, शानदार लुकिंग के साथ। और तो अच्छी तरह बैठ के हम बनाए जाएंगे, झील के बिल्कुल नज़दीक आपको दिखाएंगे और अपना ब्लॉग स्टार्ट करते दोस्तों। तो चलिए।
ये देख सकते हो ये हमारा जो वेजिटेबल है और ये पैन है, ये गैस है, तो हम इसको जलाएंगे। और ये देख सकते हो बिल्कुल झील के एकदम किनारे हमने कैंपिंग किया है और साफ सफाई का पूरा ध्यान रखा दोस्तों। आप भी इसी तरह आओ तो साफ सफाई और यहाँ का नज़ारे का लुत्फ़ ले सकते हो। और ये देख सकते हो बोटिंग साइड में खड़ी हुई है, आप भी आनंद ले सकते हो, अपनी फैमिली को ला सकते हो।
और ये देखिए पानी का बहाव कितना अच्छा है, बहुत सुंदर वातावरण है यहाँ का दोस्तों, देख सकते हो बहुत ही खूबसूरत। ये देखिए धूप आई हुई है, कहीं धूप तो कहीं छाया, इस तरह के रूप अनेक देख सकते हो। पूरे हरियाली देवदार के पेड़ हैं दोस्तों। और ये हमने टोपी घुमा दी उल्टे, अब बनाएंगे हम paneer chilli paneer, जो आज का ब्लॉग है स्पेशल। आप भी इस तरह आनंद ले सकते हो और एक बार आप भी kolidhek jheel आ सकते हो दोस्तों और एंजॉय कर सकते हो, फैमिली के साथ पार्टिसिपेट कर सकते हो दोस्तों। देख सकते हो बहुत शानदार नज़ारा है। सबसे पहले लहसुन और साथ में और ये प्याज और शिमला मिर्च जो और अदरक लहसुन अच्छे से बारीक करना, चॉप कर लेते हैं रफली। उसके बाद अपना ब्लॉक तैयार करेंगे चिल्ली पनीर। ये देखिए कटिंग हमने तैयार कर दी प्याज और शिमला मिर्ची के साथ में। अब हम पनीर काटेंगे दोस्तों, देख लीजिए पनीर के क्यूब क्यूब पीसेस करेंगे। उसके बाद उसमें नमक मिला के और थोड़ा सा मैदा मिला के उसको डीप फ्राई करेंगे और उसके बाद हमारा चिल्ली पनीर रेडी होगा। आपको दिखाएंगे किस तरह हमने एंजॉय किया आज का। ये देख सकते हो दोस्तों आग जला दी है। अब इसके बाद स्टार्ट करते हैं ब्लॉग। और ये लो हमारा सबसे पहले तो कढ़ाई को पोंछ लेते हैं और उसके बाद इसमें ऑयल डाला जाएगा दोस्तों, देख सकते हो ऑयल डालेंगे और उसके बाद पनीर को फ्राई किया जाएगा। ये देख सकते हो पनीर को अच्छे से डीप फ्राई करेंगे और उसके बाद आपको दिखाया जाएगा यहाँ की रेसिपी। देख सकते हो पानी का क्या संतुलन बना हुआ आपको दिखा देते हैं दोस्तों। ये देखिए आप फुली इंजॉय होगा। देख सकते हो पनीर को अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। सबसे पहले तो डीप फ्राई करके उसको निकाल देंगे और आपको दिखाया जाएगा किस तरह हमने पनीर को फ्राई किया। और उसके बाद वेजिटेबल डालेंगे। सबसे पहले तड़का लगाएंगे। देख सकते हो पनीर को अच्छे से ब्राउन, ये देख सकते हो पनीर को हमने अच्छे से फ्राई कर लिया गया है और उसको निकालेंगे। देख सकते हो ब्राउन होगा हल्का तो उसके बाद निकाल लेंगे। देख सकते हो अब तेल को कम करेंगे दोस्तों, तेल बहुत ज़्यादा है तो इसको कटोरे में निकाल लेंगे और आपको दिखाएंगे। गैस स्लो करते हैं और उसके बाद आपको नज़ारा दिखाएंगे यहाँ का। ये देख सकते हो बहुत ही सुंदर और शानदार जो नज़ारा। देखिए सबसे पहले गार्लिक और अदरक डाल दिया हमने, इसको अच्छे से ब्राउन करना है और उसके बाद इसमें वेजिटेबल डालेंगे दोस्तों। देख सकते हो वेजिटेबल को अच्छे से भूनना है, हल्का सा डीप फ्राई करना है और उसके बाद अच्छे से मसाले में लपेटना दोस्तों। देख सकते हो बहुत ही यूनिक रेसिपी है, यूनिक ऑथेंटिक रेसिपी है और वही भी झील के किनारे दोस्तों। देख सकते हो इतना अच्छा मौसम है, यहाँ की सुंदरता देख सकते हो, शुद्ध वातावरण है और आप भी इंजॉय कर सकते हो। ये देखिए आप भी घूमने आ सकते हो। ये देखिए मसाला हमने डाल दिया, मिर्ची, नमक और उसके बाद हल्का सा इसमें पानी भी डालेंगे और सॉसेज डालेंगे जो सोया सॉस, चिल्ली सॉस और ये पनीर मसाला रहा दोस्तों। देख सकते हो बिल्कुल एथेंटिक रेसिपी है, बिल्कुल आप भी इंजॉय कर सकते हो। देखिए बिल्कुल फ्रेश बनाएंगे दोस्तों और एकदम इंजॉय करेंगे पार्टी। ये देखो सोया सॉस, चिल्ली सॉस, इसमें सारा मिक्स सॉस जो हम लाए थे घर से तो उसको डाल दिया और इसको अच्छे से रेफली हल्का सा ब्राउन होने तक पकाएंगे जब तक कि गाढ़ा ना हो जाए। ये देखिए पानी डालेंगे अक्कल धारा वाला, जो जिसको खा के कि थोड़ा अक्कल आएगी दोस्तों। ये देख सकते हो अक्कल धारा का पानी बहुत फेमस है lohaghat में, तो सब लोग यहीं से भरते हैं पानी। और ये देखिए दोस्तों, इसके बाद आपको नज़ारा दिखाएंगे झील का और हमारा चिल्ली पनीर रेडी हो रहा दोस्तों। देख सकते हो कैप्सिकम और प्याज हमारा डीप फ्राई हो रहा और उसमें हम हल्का सा पानी भी डालेंगे और उसके बाद पनीर डाला जाएगा दोस्तों। देख सकते हो आपको नज़ारा दिखा देते हैं। ये देखिए बिल्कुल शानदार। और पनीर हमने पलटी मार दिया, पनीर को अच्छे से पकने देंगे पाँच मिनट के लिए। और उसके बाद देखिए हम पूरा लुत्फ़ लेंगे, पूरा आनंद लेंगे। आज का जो डिश तैयार हो रही है हमारी चिल्ली पनीर, बिल्कुल एथेंटिक रेसिपी देख सकते हो राज बोरा के। और आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब और बेल आइकन ज़रूर दबाए। Raj bora khazana recipe को ये ब्लॉग जो बनाया है इसको शेयर ज़रूर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा टूरिस्ट लोग ज़रूर आएगा दोस्तों। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। lohaghat से मात्र दो किलोमीटर की दूरी पे जो kolidhek jheel है, Champawat से पंद्रह किलोमीटर है। आप कभी भी सर्च कर सकते हो और आ सकते हो दोस्तों। देख सकते हो बिल्कुल फुली इंजॉय करिएगा kolidhek jheel में। और हम पूरे जो रेसिपी हमारी तैयार हो चुकी है उसका आनंद लेंगे और उसके बाद सीधे बैग पैक करके घर को जाएंगे दोस्तों। ये देख सकते हो जो आज का एंजॉय था हमारा kolidhek jheel, हमने पूरा आनंद लिया और पूरी रेसिपी पूरा ब्लॉग का और साथ में यहाँ की नज़ार नज़ारे और हसीन वादियों का दोस्तों। देख सकते हो झील का बिल्कुल शानदार यहाँ से जो विहंगमय दृश्य है वो दिख रहा पूरा शानदार। देखिए यहाँ के पेड़ देखे, हरे भरे पेड़ दिख रहे हैं और आपको फुली इंजॉय कराएंगे। जो lohaghat से मात्र दो किलोमीटर दूर है kolidhek jheel दोस्तों। ये देख सकते हो, आप भी आ सकते हो दोस्तों।
हमारा जो कूड़ा कचरा है इसके भी साथ में हम ले जाएंगे, यहाँ नहीं छोड़ेंगे। देख सकते हो ये रहा, ये जो हमारे बर्तन मांडे हैं सब इधर से ले जाया जाएगा। यहाँ कुछ भी गंदगी हम छोड़ेंगे नहीं। देख सकते हो ये कूड़ा कचरा जो भी है हम सीधे।
अब हम अपना सामान पैक कर लेते हैं दोस्तों। और इसी के साथ देखिए गैस चूल्हा और यहाँ पे हमने साफ सफाई भी कर दी। और आपको जितने भी टूरिस्ट लोग आए तो साफ सफाई का विशेष ध्यान रखना, यहाँ पे कूड़ा कचरा ना फेंके तो।
यहाँ की सुंदरता बनी रहेगी दोस्तों। देख सकते हो हमने पूरा जो सामान लाए थे सारा सामान ले लिया और अपना पैकिंग कर दिया दोस्तों। यहाँ कूड़ा भी नहीं फेंकना है क्योंकि झील का नज़दीक है, तो यहाँ बिल्कुल साफ़ सफाई रखनी है।
ये देख सकते हो अपना पूरा सामान पैक हो गया। अब हम चलते हैं अपनी मंजिल की ओर और, देख सकते हो आप भी आनंद ले सकते हो lohaghat झील का नज़ारा देख सकते हो शानदार व्यू के साथ और एंजॉय कर सकते हो दोस्तों।
और देख सकते हो आप कभी भी आए टूरिस्ट लोग तो यहाँ गंदगी ना फैलाएं, इससे पर्यावरण प्रदूषण होता है गंदगी से, इसलिए साफ़ सफाई रखना बहुत ज़रूरी है ताकि टूरिस्ट लोग ज़्यादा से ज़्यादा आए। और यहाँ पे ध्यान रखना है दोस्तों, विशेषकर साफ़ सफाई का ध्यान रखते हुए जो ये हमने वीडियो आपको पहुँचा रहे हैं और टूरिस्ट लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करेगा। और ये देख सकते हो हमारा आज का ब्लॉग बन चुका है। अब हम आपको दिखाएंगे यहाँ से कि मार्केट कितनी दूर है, बिल्कुल आपको रास्ता भी दिखाएंगे lohaghat तक का, देख सकते हो पूरा वीडियो के माध्यम से। और जो हमने रेसिपी व्लॉग बनाया आज का चिल्ली पनीर वाला, तो उसमें देख सकते हो ये रहा kolidhek jheel. तो यहाँ से आप बिल्कुल आनंद ले सकते हो, यहाँ पे बोटिंग भी कर सकते हो दोस्तों, घूमने आ सकते हो। ये देखिए बिल्कुल नज़दीक है lohaghat से कुछ ही दूर में। और यहाँ से आप वाड़ासुल का किला भी घूम सकते हो दोस्तों, देख सकते हो कुछ ही दूराई पे वाड़ासुल का किला भी है यहाँ से। और वहाँ से आपको दिखाई देगा पूरा lohaghat का शानदार दृश्य और बिसिंग क्षेत्र का पूरा दृश्य। और ये देखिए बोटिंग जो नावें लगी हैं, आप भी बोटिंग कर सकते हो दोस्तों। ये देख सकते हो अभी पानी के किनारे में लगी है और यहाँ से देखिए पूरा नज़ारा दिख सक रहा है। और यहाँ से पानी पास होता है दोस्तों, ज़्यादा भर जाता है तो बरसात में उसको निकाल देते हैं, देख सकते हो। और ये अब हम निकल चुके हैं, यहाँ से जाएंगे सीधे lohaghat और आपको दिखाएंगे दोस्तों यहाँ से कितनी दूर है और कैसे आ सकते हो। आप पैदल भी आ सकते हो, गाड़ी से भी आ सकते हो, टैक्सी भी और अपनी गाड़ी भी ला सकते हो। देखिए उचित पार्किंग की सुविधा भी है और देख सकते हो साफ सफाई बहुत अच्छी है यहाँ पे दोस्तों, देख लो आप भी आ सकते हो। और ये देखिए अब हमारा बैग पैक हो चुका है, अब हम निकल चुके हैं घर की तरफ, lohaghat की तरफ। आपको दिखाएंगे कि यहाँ से मात्र दो किलोमीटर दूर की दूरी पे है, दो किलोमीटर है मात्र। ये देख सकते हो मेन गेट है, यहाँ से आप आ सकते हो, एंजॉय कर सकते हो। ये देखिए, और आप आगे को जाएंगे तो सीधे रीठा साहब भी जा सकते हो। अब हम lohaghat की तरफ निकल चुके हैं दोस्तों, मात्र दो किलोमीटर की दूरी है, आप भी इंजॉय कर सकते हो, देख सकते हो। यहाँ से पंद्रह किलोमीटर दूर Champawat शहर है, ये देखिए बयालीस किलोमीटर पंचेश्वर है, वहाँ आप राफ्टिंग कर सकते हो जो काली नदी का संगम है। और पिथौरागढ़ यहाँ से पैंसठ किलोमीटर है दोस्तों। ये देखिए अब हम निकल चुके हैं lohaghat. ये देखिए सामने lohaghat की बड़ी बड़ी बिल्डिंग है, मकाने दिख रहे हैं दोस्तों। ये देख सकते हो शानदार जो यहाँ का हरियाली है और मौसम है, ये देख सकते हो। ये पूरा झील का बिल्कुल एकदम नज़ारा। यहाँ पे गेट है दोस्तों जहाँ से पानी पास होता है, ज़्यादा फुल हो जाता है तो ये देख सकते हो। अब हम पहुंच रहे हैं lohaghat की तरफ। दोस्तों ये देख सकते हो यहाँ की हरियाली बिल्कुल देवदार के घने पेड़ हैं। तो यहाँ पे जो है ठंड का मौसम है दोस्तों, और आप भी आ सकते हो, पूरा फैमिली को घुमा सकते हो। बहुत ही टूरिस्ट प्लेस है जो बहुत अच्छी झील बनी हुई है। आप भी ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में टूरिस्ट लोग यहाँ घूमने आ सकते हो। ये देख सकते हो आपको मात्र दो किलोमीटर है lohaghat से। दोस्तों आप यहाँ से दिल्ली, देहरादून, हरिद्वार बाहर से भी घूमने आ सकते हो। ये देखिए बहुत ही शानदार जो यहाँ का नज़ारा और नगर जो lohaghat बसा हुआ दोस्तों, ये देख सकते हो। झीलों की नगरी lohaghat देख सकते हो। लोहावती नदी के किनारे बसा हुआ जो नगर है lohaghat दोस्तों, ये देखिए आपको दिखाएंगे पूरा। और यहाँ पे नज़दीकी पेट्रोल पंप, रिजॉर्ट और जो होटल वगैरह आपको बुकिंग उचित रेट पे मिल जाएंगे दोस्तों। और खाने की उचित सुविधा है यहाँ पे, देख सकते हो। मार्केट बहुत नज़दीक है, मात्र दो किलोमीटर दूराई पे है। और यहाँ से आपको हर जगह के लिए बसें भी मिल जाएंगी, देख सकते हो। पिथौरागढ़, दिल्ली, देहरादून, गुड़गांव, टनकपुर, आप कहीं को भी जाएं, बरेली, तो आपको यहाँ से बसें मिल जाएंगी। ये देख सकते हो आपको बस अड्डे पे ले चलते ये हैं lohaghat का बस अड्डा। तो दोस्तों आपको यहाँ से हर जगह के लिए हर समय बसें मिलेंगी। ये देख सकते हो सुबह से शाम तक के लिए ये रहा बस अड्डा। और उसके बाद उसके नियर गैस गोडाउन है, उसके बाद पेट्रोल पंप है दोस्तों। आपको पेट्रोल भी भराना है तो बिल्कुल एकदम नज़दीक है। और साथ में होटल, रिजॉर्ट, रेस्टोरेंट आपके लिए उचित रहने की व्यवस्था भी है दोस्तों। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़े और शेयर ज़रूर करें। देख सकते हो जो आज का ब्लॉग है, आज का रेसिपी हमने चिल्ली पनीर बनाया और पूरा झील का नज़ारा लिया। और देख सकते हो ये पुनेठा पेट्रोल पंप आ गया। ये देख सकते हो दोस्तों, आपको यहाँ पे फ्यूल भरना होगा तो अपनी गाड़ी में यहाँ आ सकते हो और साथ में lohaghat की हसीन वादियों का नज़ारा ले सकते हो। और साथ में पंप से आगे हमारा ये देखिए जो मंदिर है, यहाँ पे ऋषेश्वर मंदिर भी है, साथ में यहाँ भोलेनाथ का मंदिर भी है दोस्तों, आप भी दर्शन कर सकते हो, ये देख सकते हो। और साथ में यहाँ से पंद्रह किलोमीटर दूर मायावती के लिए रोड कटी हुई देख सकते हो, मायावती आश्रम है स्वामी विवेकानंद की। और ये देखिए अब हम आ चुके हैं अक्कल धारा को, जहाँ से हमने पानी भरा था वहीं तक आपको दिखाएंगे, जहाँ से हमने शुरुआत की थी वहीं से देखिए अक्कल धारा पहुँचने वाले हैं, तो आपको दिखाएंगे। यहाँ पे आप भी पानी भर सकते हो, पी सकते हो और इस पानी को पीने से अक्कल आती है दोस्तों। ये देख सकते हो बहुत भीड़ रहती है यहाँ पे। देखिए यहाँ पे हम भी पानी भरेंगे, ये देखिए। और उसके बाद हम सीधे निकल चुके घर की तरफ। तो दोस्तों आपको कैसा लगा ज़रूर बताया, कमेंट करके शेयर ज़रूर करेगा। धन्यवाद दोस्तों, बने रहे चैनल के साथ।